चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी का, the Singing Lesson. पहले थोड़ा सा ऑथर के बारे में जान लेते हैं। इस स्टोरी के जो ऑथर हैं इनका नाम है, फीमेल ऑथर हैं Katherine Mansfield. न्यूजीलैंड में बहुत ज़्यादा फेमस हैं क्योंकि न्यूजीलैंड में इनकी पैदाइश हुई थी, ठीक है। न्यूजीलैंड में ये पहली ऑथर थी जिनका जो फेम है वो इंटरनेशनल लेवल का था, ठीक है। डेथ इनकी बहुत जल्दी हो गई थी, 34 की एज के आसपास इनकी डेथ हो गई थी। टीबी से डेथ हुई थी इनकी, ठीक है, टीबी से इनकी डेथ हो गई थी 34 की एज में। बाद में ये न्यूजीलैंड से चली गई थी इंग्लैंड। इंग्लैंड में इनकी दोस्ती हुई थी इन राइटर्स के साथ, डी एच लॉरेंस और वर्जीनिया वुल्फ। तो ये अपने आप में ही बहुत बड़ी राइटर्स हैं, ठीक है। तो इन राइटर्स के साथ इनकी दोस्ती हुई, इनकी कंपनी में आई हैं और फिर ऑटोमेटिकली अपने आप में ये बहुत ज़बरदस्त राइटर बन गई थी। इनको काफ़ी रिबेलियस राइटर, राइटर बोला जाता है कि काफ़ी इनके अंदर जो थॉट्स थे, इनकी स्टोरीज थी बहुत रिबेलियस थी, ठीक है, अपने टाइम के हिसाब से काफ़ी आगे की राइटर थी। तो ये थोड़ा सा मैंने आपको राइटर के बारे में बताया। चलिए अब स्टार्ट करते हैं स्टोरी के बारे में। स्टोरी में क्या होता है, स्टार्ट होती है स्टोरी। ओपनिंग सीन में क्या है, यहाँ पे एक, यहाँ पे ये लेडी हैं, इनकी एज है 30 साल, ठीक है, और ये अभी अनमैरिड है, शादी इनकी हुई नहीं है, ठीक है, अनमैरिड हैं ये, 30 साल की हैं। और आज के दिन <clears throat> जब ये स्टोरी स्टार्ट हो रही है इनका मूड ठीक नहीं होता, ठीक है। तो स्टार्टिंग में इनका मूड ठीक नहीं है बिल्कुल भी, आप देख सकते हो फोटो में दिखाई दे रहा है इनका मूड ठीक नहीं है। और ये स्कूल में म्यूजिक की टीचर हैं, एक स्कूल में म्यूजिक की टीचर हैं। तो ये स्कूल जा रही हैं, ठीक है, स्कूल में बस अब ये अंदर एंटर कर रही हैं। और ये जो बच्चे होते हैं स्कूल के, बच्चों का मूड बहुत अच्छा होता है। ऑब्वियसली बच्चों का तो मूड अच्छा ही होता है, बच्चे बड़ों की तरह टेंशन नहीं लेते, ठीक है। तो इनको मैडम को किसी बात की टेंशन है तो इनका मूड खराब है, बच्चों का मूड बहुत अच्छा है, आप देख सकते हो बड़े खुश हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सोच रही हैं कि भैया मैं मिस मेडोज हूँ और मेरा मूड आज ठीक नहीं है। अब <clears throat> आगे स्टोरी बढ़ती है, थोड़ा सा बता दूं स्टोरी के टाइम पे, जब ये स्टोरी में, स्टोरी के टाइम पे जो सीजन है, इस टाइम पे जो स्टोरी के अंदर जो सीजन चल रहा है वो चल रहा है ऑटम का, ठीक है। तो ऑटम का जो सीजन होता है ये होता है, <clears throat> अगर इंडिया की बात करूं तो सितंबर और अक्टूबर का वाल, वाला सीजन है। इस टाइम पे जो पत्ते होते हैं ना, पत्ते गिरते हैं, ठीक है, पतझड़ का सीजन होता है, जो लीव्स होते हैं वो फॉल करते हैं, ठीक है। ये जनरली ठंड से पहले का टाइम होता है, मतलब ठंड होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, तो ठंड होना स्टार्ट हो जाती है। और जैसे कि <clears throat> अभी हम आगे देखेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि ऑब्वियसली ठंड का टाइम आ चुका है, क्योंकि देखो जनरली जैसे कि Katherine Mansfield इंग्लैंड में ही, न्यूजीलैंड में रही, में जन्म हुआ और रही कहाँ पे थी, इंग्लैंड में। तो इंग्लैंड में फॉल के टाइम पे ही बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है। इंडिया में तो कंपैरेटिवली इतनी ठंड नहीं होती, बट इंग्लैंड बहुत ठंडा जगह है, ठीक है। तो आप जान सकते हो, समझ सकते हो कि ऑटम का टाइम जो स्टोरी में चल रहा है, तो इंग्लैंड में ऑटम के टाइम पे बहुत ज़्यादा ठंड होगी, ठीक है। तो काफ़ी ठंडा मतलब एक तरीके से मौसम है, आप ये समझ सकते हो।
तो अभी अंदर जाती हैं स्कूल में, इनको दूसरी टीचर मिल जाती हैं, साइंस मिस्ट्रेस, ठीक है, ये टीचर हैं, ये दूसरी टीचर हैं, ठीक है। तो ये इनसे बोलती हैं <clears throat> कि, आ, किससे बोलती हैं, ये इनसे बोल रही हैं मिस मेडोज से, ठीक है। तो ये नाम आपको याद रखना है। तो ये साइंस मिस्ट्रेस होती हैं, ये दूसरी टीचर हैं, तो ये मिस मेडोज से बोलती हैं, ये मिस मेडोज हैं, ठीक है। तो ये मिस मेडोज से बोलती हैं अंदर आके कि आज काफ़ी ठंड लग रही है, ठीक है, ठंड है काफ़ी, वेदर काफ़ी ठंडा है। अब ये मिस मेडोज को लगता है कि ये इन पे कमेंट मार रही हैं मैडम, ठीक है। तो ये जो टीचर हैं साइंस मिस्ट्रेस, ठीक है, तो ये टीचर हैं, साइंस की टीचर होंगी, तो इन्हें लगता है मिस मेडोज को कि ये मेरे पे कमेंट मार रही है, इनको इनको पता है कि मेरा मूड खराब है, इनको पता चल गया मेरा मूड खराब है, तो जानबूझ के ऐसा बोल रही हैं कि भैया बाहर ठंड ठंड बहुत ज्यादा है, इसीलिए शायद कहीं तुम उदास तो नहीं हो। तो ये फिर दिखाने के लिए कि भैया मेरा मूड खराब नहीं है, ये बोल देती हैं कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, बाहर वेदर ठीक है, इतना भी कोई खराब नहीं है, सही है वेदर, ठीक है। तो एक तरीके से ना ये थोड़ा सा पर्सनली ले जाती हैं। इनका इंटेंशन है, जो साइंस की जो टीचर हैं, साइंस मिस्ट्रेस, इनका इंटेंशन हर्ट करने का नहीं था मिस मेडोज को, बस बट क्या था, मिस मेडोज ऑलरेडी मूड इनका खराब था, तो इनको हर चीज ऐसा लग रही थी कि लोग इन पर पर्सनली कमेंट कर रहे हैं, हर चीज इनके अगेंस्ट हो रही है। होता नहीं है हमारा भी जब मूड खराब होता है, कोई हमसे जरा सा भी कुछ कह दे तो हमें लगता है पता नहीं यार ये बंदा हमारे लिए कितनी बड़ी बात कह रहा है, हमारा मन करता है हम बहुत गुस्से में आ जाते हैं, हम रिएक्ट करते हैं, ओवर रिएक्ट करते हैं, जबकि रियलिटी इतनी खराब होती नहीं है, हम ओवर रिएक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इसी तरीके से ना मिस मेडोज भी एक तरीके से ओवर रिएक्ट कर रही थी। इनका इंटेंशन यहाँ पे वो नहीं था साइंस मिस्ट्रेस का कि उनको हर्ट करना, उन्होंने तो नॉर्मल बोला था भैया कि बहुत ठंड बहुत है, तो उन्होंने बोल दिया नहीं नहीं ऐसी कोई ठंड वंड नहीं है, ठीक है ठीक है। अब आगे बढ़ती है कहानी। ये म्यूजिक की टीचर है मिस मेडोज, ये अपनी क्लास में आ जाती हैं। अब देखो क्लास में आ गई हैं तो पियानो वियानो पड़ा हुआ है, ठीक है। अब ये क्लास में आती हैं, बड़ी दुखी सी हैं, और इनके सामने उन्होंने मूड थोड़ा अपना ठीक कर लिया था। देखो साइंस मिस्ट्रेस के सामने मूड ठीक कर लिया था, यहाँ पे इनका मूड फिर खराब हो गया, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ मूड खराब हो गया इनका। अब यहाँ बच्चे हैं काफी सारे। अब इनकी एक फेवरेट स्टूडेंट होती है जिसका नाम था मैरी बेजले, ये इनकी फेवरेट स्टूडेंट है, ठीक है, मिस मेडोज की। तो ये फेवरेट स्टूडेंट इनको बोलती है कि मैडम आ जाइए, आप अपनी सीट ले लीजिए पियानो की, आप हमेशा सीट, भैया मैं आपकी आपके लिए सीट तैयार कर दी है, रिस्पेक्ट में बोलती है, फेवरेट स्टूडेंट है कि मैडम आइए आप अपनी सीट ले लीजिए पियानो की। अब इनका होता है मूड बहुत ज़्यादा खराब, ठीक है, इनका बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा होता पढ़ाने वाला का, बड़ा मतलब म्यूजिक सिखाने का मन नहीं होता, बड़ा ही खराब मूड में होती है। अब हमें मालूम, अभी तक हमें ये नहीं मालूम पड़ा स्टोरी में कि इनका मूड क्यों खराब है। अब हमें मालूम पड़ेगा इनका मूड क्यों खराब है। इनका मूड इसलिए खराब है क्योंकि इनका एक फियोन्से है जिसका नाम था बेजिल, ठीक है, ये मिस मेडोज हैं, इनका एक फियोन्से है जिसका नाम था बेजिल, ठीक है। अब बेजिल से इनकी शादी पक्की हो गई थी कि शादी इनकी होगी, अभी हुई नहीं थी, सिर्फ कोर्टशिप पीरियड में थे, फियोन्से थे, ठीक है, मंगेतर थे इनके। अब क्या हुआ, <clears throat> Basil का इनके पास क्या होता है, जैसे ये अपने जब घर में होती हैं तो इनके पास ना बेजिल का जो इनका फियोन्से होता है उसका एक लेटर आता है, और लेटर में बियॉन्से ने ये बेजिल लिखते हैं कि भैया मैं तुमसे शादी नहीं कर रहा, मैं तुमसे अपनी शादी तोड़ रहा हूँ, ठीक है। और उसमें बेजल लिखते हैं लेटर में कि marriage makes me feel disgust, ठीक है, marriage makes me feel disgust. तो मतलब एक तरीके से जो बेजल होता है, जो उनका फियांसे होता है, वो इनके इमोशंस की कदर नहीं करता मिस मेड्यूस की। सीधा सीधा लिख दिया है कि मैरिज से मुझे पता नहीं, डिस्गस्ट का मतलब होता है बहुत ही गंदी फीलिंग। वो कहता है कि मुझे मैरिज से ना बड़ी गंदी फीलिंग आती है, मैं शादी वादी करना नहीं चाहता, मैं तुमसे शादी तोड़ रहा हूँ, मैं अपना रिश्ता तोड़ रहा हूँ, तुमसे शादी नहीं करूंगा। तो ये इसीलिए इनका मूड आज खराब था। इसीलिए अब हमें मालूम पड़ रहा है स्टोरी में राइटर ने यहाँ बताया है, Katherine Mansfield ने, राइटर ने यहाँ पे अब हमें सीक्रेट खोला है कि क्यों इनका मूड खराब था मिसेस मेडो का, क्योंकि घर पे ये लेटर पढ़ के आई थी तो इनका बिल्कुल सारे इनके सपनों पे एकदम से सपने इनके सारे टूट जाते हैं, चकनाचूर हो जाते हैं, क्रैश हो जाते हैं एकदम, ठीक है। तो इसीलिए इनका मूड खराब है, इसीलिए बहुत ज्यादा आ ये अपसेट है, तो हमें ये समझ में आता है। और बेजल ने पता है एक चीज और कही थी, बेजल ने ये लेटर है जो लेटर लिखा था ना, उसमें डिस्गस्ट को ऐसे काट के यहाँ लिख दिया था रिग्रेट। अब एक बात तो कितना मतलब वैसा बिहेवियर है ये, मतलब इनसेंसिटिव बिहेवियर बोला, बोला जाएगा इसको, क्योंकि अगर आपको ये चीज नहीं लिखनी डिस्गस्ट, आपको रिग्रेट लिखना ही है, तो आप इसको पूरे को हटा ही दो ना, इसको हटाई देते, इस वर्ड को यूज ही ना करते। लेकिन इन भाई साहब ने ऐसा नहीं किया, इन भाई साहब ने कैसा किया, बस इसको हल्का सा अंडरलाइन कर दिया बेजल ने और यहाँ लिख दिया रिग्रेट। तो मतलब बहुत ही इनसेंसिटिव बिहेवियर है। बेजल को इस चीज़ की कोई टेंशन नहीं है, इस चीज़ की कोई फिक्र नहीं है कि जो मेरी फियांसे है मिसेस मेड्यूस, वो मिस मेड्यूस, इनको कितना खराब लगेगा, इनके अंदर कितना मतलब इनका दिल टूट जाएगा। तो बार बार राइटर ने बोला है कि आज के दिन इनको ऐसा लग रहा है जैसे इनका जो दिल है ना, दिल किसी ने चीर दिया हो, तीर से जैसे दिल चीर देते हैं ना, आपका दिल होता है जैसे, दिल को जैसे कोई ऐसे चीर दिया जाए, तो इनको ऐसा फील हो रहा था आज के दिन कि मेरा दिल किसी ने चीर दिया है, क्योंकि इतने खराब वर्ड्स यूज करे थे। देखो वर्ड्स एक ऐसी चीज है, वर्ड्स बहुत पावरफुल होते हैं। Words can make your day और words can break your day. मतलब वर्ड्स आपकी जिंदगी बहुत अच्छी भी कर सकते हैं, वर्ड्स आपकी जिंदगी बहुत ही नरक से बदतर भी कर सकते हैं। तो वो वाली कहानी हो गई थी क्योंकि बेजल ने बहुत ही खराब वर्ड्स का यूज किया था। अगर वो एक ठीक तरीके से बोलता तो शायद इनको इतना दुख ना होता। तो अब हमें यहाँ पे समझ में आ गया कि मिसेस, ये जो मिस मेड्यूज हैं ये दुखी क्यों हैं, क्योंकि इनके फियांसे बेजल ने इनके साथ अपना रिश्ता खत्म कर लिया था। अब मूड इनका खराब है, ठीक है। बच्चों का मूड शुरू में बहुत अच्छा था, जैसा कि हम देख सकते हैं बच्चे बहुत खुश थे शुरू में, देखो कितने खुश थे बच्चे यहाँ, सारे बच्चे बहुत खुश हैं। लेकिन जैसे जैसे अब आगे कहानी बढ़ती है, ये बोलती हैं इनका मूड ठीक नहीं है, ये बोलती हैं कि आज ये वाला सॉन्ग गाओ, लेमेंट सॉन्ग। लेमेंट का मतलब होता है रोने का, एक तरीके से रोना, रो आप आज के दिन, ठीक है, आज के दिन आप मातम मनाओ। जैसे कोई मर जाता है ना, किसी की डेथ हो जाती है तो हम रोते हैं, लेमेंट करते हैं, मतलब बहुत ज्यादा चीख, मतलब एकदम से दुख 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 मनाओ। लेमेंटिंग तब की जाती है जब बहुत ज्यादा आदमी कोई रोता है। मोस्टली लेमेंटिंग तब होती है जब किसी की डेथ हो जाती है या किसी के साथ बहुत ज्यादा बुरा हो जाता है।
तो ये वही कह रही हैं कि वो वाला सॉन्ग गाओ, जैसे मान लो किसी के संग बहुत ज़्यादा बुरा हो गया। इन्होंने बताया नहीं बच्चों को कि क्या हुआ, लेकिन ये इनका मूड खराब है तो उन्होंने ये बोल दिया। तो अब बच्चे क्या हो, तो ये बच्चे अब क्या होते हैं, बच्चे धीमे धीमे वाला सॉन्ग गाना स्टार्ट कर देते हैं, लेमन सॉन्ग। अब बच्चे भी देखो वो सॉन्ग की लाइन्स इतनी खराब होती हैं कि वो गाना गाना शुरू करते हैं तो खुद भी रोना शुरू कर देते हैं। तो हम धीमे धीमे देखेंगे जब बच्चों का मूड भी खराब हो जाता है, बच्चे भी तेज तेज रोना शुरू कर देते हैं, ठीक है। फिर स्टोरी आगे बढ़ती है तो हमें मालूम पड़ता है कि रियलिटी ये थी कि मिस मेड्यूस और बेसिल आपस में एक दूसरे से प्यार दोनों ही नहीं करते थे, ठीक है, दोनों ही प्यार नहीं करते थे। मिस मेड्यूस जब अब रिमेंबर करती है, रिमेंबर करती है मतलब याद करती है कि बेसिल सिर्फ देखने में ठीक था, देखने में तो हैंडसम था, बट वो उसको प्यार नहीं करता था। तो अब ये शादी हो क्यों रही थी? वो शादी इसलिए हो रही थी क्योंकि मिस मेड्यूस थर्टी साल की थी और अनमैरिड थी। और देखो उस टाइम पे अगर आप थर्टी साल के हो और अनमैरिड हो, आज की डेट में तो एडवांस हो चुकी है सोसाइटी बहुत, बट ये देखो कहानी कब की लिखी गई है, ये नाइनटीन हंड्रेड की कहानी है, ठीक है, सौ साल से पुरानी कहानी है ये, ठीक है। तो उस टाइम की पीरियड की कहानी है। उस टाइम पीरियड पे अगर वुमेन थर्टी साल की है और अनमैरिड है तो बहुत ज़्यादा इसको माना जाता है कि बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली लेट हो चुकी है। तो सोसाइटी ना उस वुमेन को जीने नहीं देती थी, सोसाइटी बहुत ताने मारती थी। तो उसको बहुत डर था कि मैं तीस साल की हूँ, मैं अनमैरिड हूँ, मेरी शादी नहीं हुई है, तो लोग मेरा फन, लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे। तो इसीलिए सोचती है कि मैं बेसिल से शादी कर लेती हूँ, भले ही शादी में कोई लव वव नहीं है, आपस में कोई प्यार नहीं है, लेकिन सोसाइटी ताने ना मारे, इससे बचने के लिए कहती है चलो ठीक है मैं शादी कर लेती हूँ बेसिल से। और बेसिल जो होता है, बेसिल होता है पच्चीस साल का, बेसिल इनसे पांच साल छोटा था और ये बताया गया स्टोरी में काफी हैंडसम भी था, ठीक है। अब बेसिल इनसे शादी क्यों कर रहा है? बेसिल इनसे इसलिए शादी करता है क्योंकि बार बार राइटर ने इनडायरेक्टली हिंट किया है कि जो बेसिल है वो गे हैं, ठीक है, बेसिल गे है, बेसिल स्ट्रेट नहीं है, ठीक है, बेसिल गे है, बेसिल स्ट्रेट नहीं है, लेकिन सोसाइटी की नज़र में वो दिखाना नहीं चाहता कि वो गे है, तो इसलिए इसीलिए शादी कर रहा है इसके साथ, ठीक है, मिस मेड्यूस के साथ, ताकि सोसाइटी, क्योंकि अगर उस, इसके साथ शादी कर लिया तो सोसाइटी में दिखाने के लिए उसके पास एक बीवी होगी और वो अपना ये जो उसका बिहेवियर है, गे बिहेवियर, इसको छुपा सकता है। राइटर ने इसको कैसे मालूम, मतलब आपको मालूम पड़ता है कि हिंट कैसे किया है कि ये गे हैं, क्योंकि जब ये इनको प्रपोज करते हैं ना बेसिल इनको, तो जब प्रपोज करते हैं तो ये इनको टच नहीं करते, ये टच करते हैं, इन्होंने एक ना वो पहना होता है, मफलर टाइप का पहना होता है, और वो जो मफलर होता है वो बना होता है ऑस्ट्रिच के फर से, ठीक है। तो जब ये प्रपोज करते हैं तो नॉर्मली क्या होता है, लड़का लड़की को अगर प्रपोज करता है तो हाथ पकड़ता है, ठीक है, हाथ पे किस करता है, तो इस तरह से चीजें करता है। लेकिन इन बेजल्स ने, भाई साहब ने मिस मेडियोस को जब प्रपोज किया तो उनको टच ही नहीं किया। इन, इन्हों, इन्होंने क्या करा, इन्होंने गले में इन्होंने ऑस्ट्रिच का एक फर सा मफलर सा पहना हुआ था, उसको टच किया। तो इनडायरेक्टली बार बार राइटर ने बताया कि ये जो है ये गे हैं और ये अपनी इमेज को सोसाइटी में ठीक रखने के लिए शादी कर रहे थे, ताकि सोसाइटी की नजर में ये प्रूव ना हो कि ये गे हैं, इनकी भैया इनकी एक वाइफ है। तो दोनों ही एक तरीके से हम देख रहे हैं अपने मजबूरियों की वजह से शादी कर रहे हैं, लव जैसी कोई चीज नहीं थी दोनों के अंदर, ठीक है। अब <clears throat> class class चलती रहती है, वो गाना चलता रहता है लेमन सॉन्ग, तो इतने में एक, एक स्टूडेंट आती है मोनिका, वो बोलती है इनको <clears throat> miss मेडियोस को कि मिस व्याट हैं, Miss Wyatt wants to see you. अब ये मिस व्याट कौन है? ये है हेड मिस हेड मिस्ट्रेस।
ठीक है, अब हेड मिस्ट्रेस कौन होती है? जैसे मान लो स्कूल की प्रिंसिपल। तो ये मोनिका आगे बोलती है कि जो मिस व्याट हैं, जो हेड मिस्ट्रेस हैं, एक तरीके से जो प्रिंसिपल हैं, ये आपको देखना चाहती हैं, ठीक है, ये मतलब आपको बुला रही हैं, ये मिस मेडियोस को बोलती हैं, ठीक है। तो मिस मेडियोस फिर भागी भागी जाती हैं, पता नहीं भैया क्या हो गया, प्रिंसिपल ने क्यों बुलाया। अब यहाँ पे प्रिंसिपल आ जाती है मिस व्याट। तो मिस व्याट कहती है कि आप एक ना लेटर आया है, ठीक है, वो लेटर पता नहीं किसका है, इनको नहीं मालूम है। वो कहती हैं कि भैया लेटर आया तो देख लो। अब नॉर्मली क्या होता है कि स्कूल टाइम में कोई लेटर आता नहीं है, स्कूल टाइम में लेटर तभी आता है जब कोई बहुत ज़्यादा बैड न्यूज़ हो या कोई बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो, मान लो किसी की डेथ हो गई हो, ठीक है, इस टाइप से। तो फिर ये मिस व्याट बोलती हैं कि भैया I wish कोई कोई यार ख़राब न्यूज़ ना हो, ठीक है, तो चेक कर लो। तो बड़ा इनका ही बड़ा मूड सैड सा होता है, सिंपथी दिखाती हैं। और ये होती हैं जो मिस मेडियोस, ये देखती हैं कि लेटर बेजल का है, तो ये घबरा जाती हैं, पता नहीं कि बेजल की डेथ तो नहीं हुई, क्या हो गया यार, इमरजेंसी हुई, क्या हो गया, इस टाइम पे लेटर क्यों भेजा है। लेकिन जब ये पढ़ती हैं लेटर को तो बड़ी अच्छी न्यूज़ होती है। अच्छी न्यूज़ क्या होती है, बेजल भाई साहब उसमें लिखते हैं लेटर में कि मैंने अपना इरादा बदल लिया है, अब मैं तुमसे ही शादी करूंगा, मैं तुमसे ही शादी करूंगा, मैंने अपना इरादा बदल लिया है। तो ये पढ़ के जो मिस मेडियोज है बहुत खुश हो जाती हैं, ठीक है, she becomes very happy, बहुत खुश हो जाती हैं। और ये बोलती हैं फिर इनको मिस व्याट को कि मैडम खुशी की बात है, कोई ऐसी खराब बात नहीं है, मेरे फियोन्से ने बेजल ने भेजा है, ठीक है। और ये बहुत एम्फेसाइज करती हैं इस वर्ड को, फियोन्से, कि मेरे फियोन्से बेजल ने भेजा है। क्यों करती हैं? क्योंकि जो मिस व्याट होती है ना, ये मिस व्याट ये खुद ही अनमेरिड होती हैं, खुद मैरिड अनमेरिड होती हैं, ठीक है। तो ये एक तरीके से ना अब ये इनके थोड़ा जले पे नमक सा छिड़कती हैं कि मेरे फियोन्से ने भेजा है, इस टाइप से करके, ठीक है। अब ये तो अनमेरिड है तो इनको तो बड़ा खराब लगता है कि भैया कोई इनसे बोले कि मेरे फियोन्से ने भेजा है, ठीक है। तो ये भी चिढ़ जाती हैं, ये भी इसको बोल देती हैं आगे। अभी तक तो ठीक थी हैं, देखो पहले बिल्कुल ठीक है, बड़ी सिंपैथी से दिखा रही हैं, लेकिन अब जब इनको मालूम पड़ा कि इनके फियोन्से का लेटर है और बड़ा अच्छा लेटर है, गुड न्यूज़ है, तो उनका ही मूड चेंज हो जाता है। ये भी बड़े गुस्से में बोलती हैं कि तुम इस तरह के ये लेटर्स वगैरह स्कूल टाइम में मत मंगवाया करो, तुम्हें मालूम है ना स्कूल के टाइम पे पढ़ाई होती है और इस टाइम पे कोई इमरजेंसी न्यूज़ हो तभी आती है, ये अच्छे अच्छे न्यूज़ लेटर क्यों मंगवा रही हो अपने फियोन्से से। तो ये क्या कि ये भी बड़ी गुस्से में हो जाती हैं। और फिर ये मिस मेडोज तो बड़ी खुश होती हैं, फटाफट वापस आती हैं क्लास में। अब ये क्लास में आके क्या बोलती हैं, बड़ी खुश हो जाती हैं, she is very happy. अब ये बोलती हैं भैया समर का सॉन्ग गाओ, अब ये रोने धोने वाला सॉन्ग मत गाओ, ठीक है। वो जो पहले लेमेंटिंग सॉन्ग गा रहे थे ना, और इस ये बड़ी दुखी सी फील कर रही थी कि ऑटम का टाइम है, आ, कि ऑटम के टाइम में पत्ते झड़ रहे हैं, तो इनको लग रहा था मेरी भी भैया उम्र हो गई है, मेरी भी जिंदगी ऐसी निकल जाएगी, तो बड़ा रो सी रही थी। लेकिन अब क्या करती हैं, अब ये बोलती हैं लेमन सॉन्ग और ये ऑटम वाला टाइम का सॉन्ग मत गाओ, अब गाओ समर सॉन्ग, क्योंकि समर एक तरीके से ना सिंबलाइज करता है हैप्पीनेस को, और ऑटम एक तरीके से सिंबलाइज करता है एजिंग को। तो पहले जो उन्होंने सॉन्ग जो गाया था लेमेंट का, ऑटम और जो बाहर मौसम हो रहा था तो उससे बड़ी डिप्रेस हो रही थी, इनको महसूस हो रहा था मेरी उम्र निकलती जा रही है, मैं मेरी एजिंग हो रही है। बट अब ये बोलती है समर सॉन्ग गाओ। समर का मतलब होता है youth. Summer का मतलब होता है होप्स, ठीक है। तो अब ये बोलती है ये वाला सॉन्ग गाओ, तो एकदम से बच्चे ही बड़े खुश हो जाते हैं, बच्चे फिर तेज तेज समर सॉन्ग गाना शुरू कर देते हैं, तो एक तरीके से बहुत खुशी फैल जाती है, बैंग एकदम से बड़ी खुशी आती है। और बच्चों से ज्यादा ये तेज गाती हैं गाने को, बहुत तेज तेज गाती हैं, ठीक है। तो इसी के साथ ये हमारी स्टोरी खत्म हो जाती है। अब स्टोरी से आपने क्या सीखा? स्टोरी से हमें दो चीजें समझ में आती हैं। पहली चीज तो आ, उस टाइम पे जब ये स्टोरी लिखी गई तो लोग बहुत ज्यादा दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए चीजें करते थे। कैसे मालूम पड़ा? जो आ, मिस यहाँ पे जो मैथ्यूज हैं, ठीक है, ये शादी क्यों करना चाह रही थी? ये शादी इसलिए करना चाहती थी बेजिल से क्योंकि ये सोसाइटी में अपनी इमेज बनाना चाहती थी कि भैया मैं तीस साल की हूँ, मैं, मैं अनमैरिड नहीं हूँ, ठीक है। और बेजिल शादी इसलिए करना चाहता था क्योंकि वो दिखाना चाहता था कि भैया मैं गे नहीं हूँ। तो दोनों अपनी सिर्फ रिस्पेक्ट बनाने के लिए कर रहे थे, सोसाइटी में उनकी रिस्पेक्ट बनी रहे, ठीक है। तो सोसाइटी में रिस्पेक्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लव है कि नहीं है उनके रिलेशन में ये कोई मतलब नहीं है। लव था नहीं दोनों के बीच में कुछ भी। बेजिल उनको बहुत मिसट्रीट कर रहा था, जिस तरीके से लेटर भेजा था वो लेटर ही अपने आप में बहुत ही ज्यादा खराब तरीके से भेजा गया था, इनसेंसिटिव लेटर था, ठीक है। और जो इंसान इस तरीके के लेटर भेज सकता है और एकदम से चेंज हो सकता है लेटर, तो वो आगे कैसे ट्रीट करेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं थी कि वो उनको आगे ठीक से ट्रीट करता। लेकिन इसके बाद भी ये कहती हैं कि नहीं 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 मैं तो शादी करूंगी, बड़ी खुश हो जाती हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली हमें ये मालूम पड़ रहा है कि ना तो रियलिटी में बेजल जी रहा था, ना रियलिटी में ये मिस ये मैथ्यू जी नहीं थी, कोई नहीं जी रहा था रियलिटी में, ठीक है। रियलिटी में हम लोग नहीं जीते, हम लोग सिर्फ एक इल्यूजन वाले वर्ल्ड में जीते हैं। दोनों ने अपना अपना एक इल्यूजनरी वर्ल्ड बना लिया था, ठीक है। और हम लोग इस चीज़ की बहुत टेंशन करते हैं कि आसपास वाले क्या सोच रहे हैं, सोसाइटी वाले हमें रिस्पेक्ट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, भले ही हम रिलेशन को ड्रैग करते रहेंगे, ठीक है। प्यार होना और रिलेशन में, लेकिन रिलेशन चलाते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। बस दुनिया को लगे कि भैया मैं तीस साल की हूँ, मैं मैरिड हूँ, बस काम खत्म। ऐसी लड़के को लग रहा है कि दुनिया को ना पता चल जाए मैं गे हूँ, ठीक है, दुनिया की नज़र में मेरी रिस्पेक्ट बनी रहे, ठीक है। तो, तो रिलेशन कैसे भी करके बस सोसाइटी की नज़र में चलता रहे, फॉर्मेलिटी के लिए चलता रहे, प्यार होना उससे कोई मतलब नहीं है। पहली चीज़ हमें ये मालूम पड़ी है। दूसरी हमें ये मालूम पड़ी है कि लोग आपकी खुशी से इतना खुश नहीं होते, लेकिन आपके दुख से बहुत खुश होते हैं अंदर ही अंदर। क्योंकि जब ये प्रिंसिपल जो आई थी, आपने देखो प्रिंसिपल स्टार्टिंग में कैसे मुंह सा बना रही थी, मतलब बड़ा बड़ा शरीफ सी बन रही थी, अरे मुझे लग रहा है बड़ा खराब सी न्यूज़ होगी, बैड न्यूज़ होगी। लेकिन जैसे ही इन्हें मालूम पड़ा कि भैया न्यूज़ गुड है, तो इनका मूड एकदम चेंज हो गया, बड़ी दुखी सी हो गई। होता है ना, तो इसलिए बोलते हैं हम कि भैया दुनिया में लोग दूसरे की अपने दुख से इतना दुखी नहीं है, इतना दूसरों में खुश खुशी खुश से खुशी से दुखी है। तो ये वाली चीज़ यहाँ साफ साफ नजर आ रही है। जब इसने बोला ना अच्छी न्यूज़ है, तो देखो कैसा इनका मुंह बन गया हेड मिस्ट्रेस का। इसने चीखते चिल्लाते हुए बोला ऐसे ऐसे लेटर नहीं आने चाहिए स्कूल में। तो हमें ये भी मालूम पड़ रहा है कि लोग एक दूसरे के सामने जो अपनी इमेज रखते हैं ना, वो रियल रियल इमेज नहीं होती, ठीक है। अंदर से लोग इस चीज़ से खुश होते हैं कि दूसरों का <clears throat> बुरा हो रहा है तो उससे ज़्यादा खुश हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी हमें साफ साफ नजर आ रही है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग पोएम है, ह्यूमन बिहेवियर के बारे में काफ़ी इन्होंने डीप में इन्होंने इसमें एनालिसिस करी है Katherine Mansfield ने। तो गाइस इसी के साथ ये स्टोरी खत्म होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो काइंडली इसको सबके साथ शेयर जरूर करिएगा। Have a nice day, bye bye, take care.